Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, हैंगिंग पॉट में लगाने वाले कुछ ऐसे प्लांट जो कि आप कटिंग से तैयार कर सकते हो। कौन-कौन से प्लांट है, किस प्राइस में नर्सरी में मिल सकते हैं, इस वीडियो में सभी के नेम और प्राइस आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। फर्स्ट प्लांट आप मेरे सामने देख रहे हो पेपरोमियम। पेपरोमियम जो होते हैं इनकी बहुत सारी वैरायटी होती हैं और ये प्लांट आपको सिक्सटी रुपीज़ से स्टार्ट होकर थ्री हंड्रेड तक नर्सरी में मिलते हैं। ये एक सकुलेंट वैरायटी रहती है तो इनमें आपको पानी कम डालना होता है। इनकी छोटी-छोटी कटिंग से आप जितना मर्जी कटिंग तैया-, प्लांट तैयार कर सकते हो पोट में। अगर आप हैंगिंग पॉट के लिए मिट्टी तैयार कर रहे हो तो उसमें आपको बिल्कुल सॉफ्ट मिट्टी रखनी होती है। कोकोपीट लीजिए और वर्मी कंपोस्ट लीजिए। अगर आप मिट्टी डालोगे तो उससे आपके हैंगिंग पॉट भारी हो जाते हैं, इसलिए टूटने का डर रहता है। ये प्लांट हैंगिंग पॉट में लगाने के बाद बहुत ही खूबसूरत लगता है क्योंकि पॉट में पूरा भर जाता है। पंद्रह से बीस दिन में एक बार सीविड फर्टिलाइज़र डालते रहिए, उसी से इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी रहती है। और सुबह की दो घंटे की धूप मिले ऐसी जगह रखा करें। पर्सलेन प्लांट, पर्सलेन के फूलों के कलर आपको बहुत सारे मिलते हैं। ओनली फिफ्टीन फिफ्टीन रुपीज़ का ये प्लांट आपको नर्सरी में मिलता है और इसकी छोटी-छोटी कटिंग से आप इसके न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो। फूलों के कलर भी आपको डिफरेंट डिफरेंट मिलते हैं। पर्सलेन भी सकुलेंट वैरायटी से होते हैं तो इनमें भी आपको पानी कम ही डालना होता है। हैंगिंग पॉट में लगाइए, पूरा दिन की धूप में रखिए। आप चाहें तो इन्हें प्लास्टिक बोतल में डेकोरेट के पर्पज़ से या फिर अगर आपके पास बेकार मग पड़े होते हैं उनको कलर करके तो भी आप अपने गार्डन को डेकोरेट कर सकते हो, क्योंकि ये प्लांट पूरा दिन की धूप को बर्दाश्त कर लेता है। पोर्टूल का प्लांट नाइनो क्लोक भी बोलते हैं, मोसरोज भी बोलते हैं, बहुत सारे नामों से जाना जाता है। ये भी एक सकुलेंट प्लांट है। ये हैंगिंग पॉट में लगाने के बाद बहुत खूबसूरत लगता है। पूरा दिन की धूप में रखिए, पानी इसमें आपको कम डालना होगा। ओनली फिफ्टीन रुपीज़ का ये आपको नर्सरी में मिल जाता है। फूलों के कलर इसके भी आपको बहुत सारे मिलते हैं। इसमें एक देसी वैरायटी भी होता है जो कि जल्दी से ख़राब नहीं होता। इसमें मिलीबग का अटैक होता है, उसके लिए आप नीम ऑयल का यूज़ कर सकते हो। सो नेक्स्ट हमारा विंडरिंग ज्यू प्लांट, बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट है। डबल शेड में पत्तियां होती है इसमें, पर्पल और ग्रीन। इसमें आपको और भी कलर मिलते हैं जिनमें वाइट कलर की भी शाइनिंग रहती है। ओनली फिफ्टीन से ट्वेंटी रुपीज़ का नर्सरी में मिलता है। हैंगिंग पॉट में लगाइए, पूरे पॉट में भर जाता है। परमानेंट प्लांट है और काफ़ी हार्डी प्लांट है। इसको ज़्यादा केयर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिर्फ वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद, यही खाद डालते रहोगे तो भी इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी निकलती है। छोटे से छोटे पॉट में ग्रो होते हैं, छोटी से छोटी कटिंग आप ग्रो कर सकते हो, पानी में भी ग्रो कर सकते हो और मिट्टी में भी ग्रो कर सकते हो। ये प्लांट आपका सर्दी में भी ख़राब नहीं होता। अल्टरनेथरा प्लांट, अल्टरनेथरा प्लांट भी एक परमानेंट प्लांट है और इसकी बहुत सारी वैरायटी होती है। नॉर्मली आपको फोर्टी रुपीज़ से स्टार्ट होकर ये एट्टी से हंड्रेड रुपीज़ तक मिलते हैं, क्योंकि इनकी कई तरह की वैरायटी होती है जिसमें मिनी प्लांट आपको हैंगिंग पॉट में लगाने के लिए मिलते हैं और ये भी पॉट में पूरे भर जाते हैं। छोटी से छोटी कटिंग इनकी ग्रो होती है। इनके जो स्टेम निकलते हैं उनमें पहले से ही छोटी छोटी जड़ें निकली होती हैं। ऐसे में अगर आप उनको पानी या फिर मिट्टी दे दोगे तो आपका न्यू प्लांट तैयार हो जाएगा। रेड कलर की पत्तियां इसकी देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लगती हैं और इस प्लांट को भी डेकोरेट के पर्पज़ से ज़्यादातर यूज़ किया जाएगा। तो ये प्लांट आप कम से कम आठ इंच के पॉट में ज़रूर लगाइए। नॉर्मल पॉट में भी ग्रो कर सकते हो, हैंगिंग पॉट में भी ग्रो कर सकते हो। रियो प्लांट, रियो प्लांट की भी रेड और ग्रीन कलर की पत्तियां होती हैं, देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। ओनली ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ का नर्सरी में मिलता है। एक प्लांट से इसके हज़ारों प्लांट आप तैयार कर सकते हो। इसके पास से बेबी प्लांट निकलते रहते हैं जिनको निकाल कर आप नया पोट भी बना सकते हो। हैंगिंग पॉट में लगाइए, पूरा दिन की धूप में रखिए या फिर बालकनी गार्डन में लगाइए। बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, जल्दी से ख़राब नहीं होता। इसकी ग्रीनरी बरकरार रखने के लिए पंद्रह से बीस दिन में आप इसमें एक बार या तो गोबर की खाद को पानी में भिगा कर रख दो और नेक्स्ट डे इन प्लांट की जड़ों में डाल दीजिए, या फिर आप ऐसे भी डाल सकते हो। सो नेक्स्ट है हमारा जेड प्लांट। जेड प्लांट काफ़ी लकी प्लांट होता है। जेड प्लांट की आप छोटी से छोटी कटिंग ग्रो करिए, हैंगिंग पॉट में लगाइए, प्लास्टिक बोतल में लगाइए, मग में लगाइए, सेरेमिक पॉट में लगाइए, ये प्लांट जल्दी से ख़राब नहीं होता। इसको आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी शेप दे सकते हो। बोनसाई इनकी बहुत अच्छी बनती है। हैंगिंग पॉट में लगने के बाद इनकी ब्रांच जो होती है फैलती है तो देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। ये आपको फिफ्टी से स्टार्ट होकर वन हंड्रेड फिफ्टी तक मिलते हैं, क्योंकि इनकी कई तरह की वैरायटी होती हैं। पानी कम डालिए, ज़्यादा पानी डालोगे तो गल जाएगा। बेबी सनरोज़ प्लांट, ये भी एक सकुलेंट प्लांट है, तो इसमें भी आपको पानी कम डालना होता है। हैंगिंग पॉट में लगाकर इसकी ब्रांच जो होती है नीचे की साइड लटकती है, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इसके फूलों से ज़्यादा इसकी पत्तियाँ सुंदर लग दिखती हैं। इसके फूल काफ़ी छोटे होते हैं और पत्तियों में काफ़ी ग्रीननेस रहती है। पंद्रह से बीस दिन में एक बार आप इसमें डीएपी के कुछ दाने डालिए ताकि आपकी प्लांट की ग्रोथ अच्छी रहे। पूरा दिन की धूप को बर्दाश्त करता है। छोटे से छोटे पोट में एक एक लगा सकते हो, एक एक पत्ती से इसके न्यू प्लांट तैयार हो जाते हैं। सो बेबी सनरोज मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। अस्पेरेगस प्लांट, अस्पेरेगस प्लांट आपको 60 से 100 रुपीज़ तक नर्सरी में मिलते हैं। इनकी बहुत सारी वैरायटी देखने को मिलती हैं। इनको धूप भी बोला जाता है, तो आप अपने घर में इनको भी लगा सकते हो डेकोरेट के पर्पज़ से भी और ग्रीनरी के भी पर्पज़ से, क्योंकि ये एक परमानेंट प्लांट होते हैं जो कि जल्दी से ख़राब नहीं होते और इनकी कई तरह की वैरायटी भी आपको देखने को मिलती है। पूरा दिन की धूप को बर्दाश्त करते हैं, छाया में भी आप इनको रख सकते हो, बालकनी में या किसी बाउंड्री वगैरह पर डेकोरेट के पर्पज़ से रख सकते हो। सीडम प्लांट बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, लेकिन ये भी एक सकुलेंट प्लांट है, तो इसमें आपको पानी कम डालना होता है। 100 या फिर 150 के आसपास आपको नर्सरी में मिलता है। ये प्लांट ख़राब बहुत जल्दी होता है क्योंकि इसमें इतना सा भी ओवर वाटरिंग कर दोगे तो ये ख़राब हो जाएगा। इसके फूलों के कलर आपको काफ़ी सारे देखने को मिलते हैं। इसकी वैरायटी भी डिफरेंट डिफरेंट रहती हैं। इसकी छोटी छोटी पत्तियों से आप न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो। हैंगिंग पॉट में लगाने के बाद काफ़ी प्यारा लुक आपके गार्डन को देगा। दो से तीन घंटे की धूप मिले ऐसी जगह पर आप इसको रख सकते हो। बोलीवियन प्लांट, वैसे तो ये एक टर्टल वाइन की ही वैरायटी है, लेकिन इसकी पत्तियों में ब्राउन कलर रहता है तो इसलिए इसका नेम चेंज कर दिया है। इस प्लांट को भी आप हैंगिंग पॉट में लगाइए, बहुत ही खूबसूरत लगता है। छोटी से छोटी कटिंग इजी तैयार हो जाती हैं। इस पर पानी स्प्रे करते रहिए, जितना ज़्यादा पानी स्प्रे करोगे उतनी ज़्यादा ग्रोथ इसकी अच्छी निकलती है। इसको भी आप प्लास्टिक बोतल में, छोटे से छोटे मग में और सेरेमिक पॉट में इस तरीके से ग्रो कर सकते हो। काफ़ी हार्डी और परमानेंट प्लांट है। इसको सिर्फ पानी चाहिए होता है, मॉइस्चर चाहिए होता है अपने आसपास, क्योंकि ज-, इसकी जड़ें जो होती हैं जगह जगह इसकी जड़ें निकली होती हैं प्लांट में। हैंगिंग पॉट में इसको लगा सकते हो। ओनली आपको 40 से 50 रुपीज़ का नर्सरी में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी गार्डनिंग।